हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यट्यूब चनल पर तो गाइस आज की सोड़ों में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर रियल्मी मुवाइल में एलार्म नहीं लग रहा है तो कैसे आप इस प्रॉल्म को सही कर सकते हैं तो गाइस अगर आप चनल पर परली बारा है तो वीडियो को लाइक और चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो सबसे पहले आपको यहाँ पर क्लोक वाला एक आप मिलेगा यहाँ पर आप दे सकते हैं क्लोक या एलार्म नमका आपको इस एप को खोज लेना अपने फोन में मि क्लिक कर देना है अब गाइस क्लिक करने के बाद आपको इलारम लगाने के लिए प्लस पे नीचे क्लिक करना है अब यहाँ पर छे बचकर 57 मिट हो रहे हैं मेरी जो घड़ी है वो 24 घंटे वाली है अब यहाँ पर आपको जिस टाइम में लगाना है उस देखें यहाँ पर ही हावर यह मतलब घंटा और मिनट है आपको जितना बच tap जितने लगाना आप लगा सकते हैं तो मैं यह यहां पर लगाता हू corresponds다 हो जैसे कि लिए और यहां पिल्ल के चैँआ बश्टों में अठाव 2प ह € network प नधे लगा देते हैं और यहां पर अब आपको इतना करना है कितने बचकर कितने मिनिट तक आपको चाहिए एलार्म बजना चाहिए फिर आपको यहाँ पर रिंग टोन पर क्लिक कर देना है यहाँ पर क्लिक करने एक बाद आपको बहुत सारे सिस्टम रिंग टोन मिल जाएंगे जो आपके फोन में पाले से ही र लगांज अगर आपको इस time की आस-पास लगाना है दसमिल बाद तो फिर आपको फिर से प्लस पे क्लिक करना है एक नए यहां पर आ जाएगा और यहां पर आप देखते हैं कि यहां रिंग्टोन पे क्लिक करता हूं किसी रिंग्टोन को ले लेता हूं भैक आता हूं फिर उपर डन पे क्लिक कर देता हूं और यहां पर आप देख सकते हैं कि यह जो रिंग्टों ने तीन मिनट में बजेगी साथ बजकर तीन मिनट हो जाएंगे उपर यहां पर देख सकते हैं छे बजकर 69 मिनट हो रहा है तो इस तरीके से आप यहल में के मौल में रि यहाँ पर और एक किसी भी रिंटून को ले लेता हूँ डन करता हूँ और अब गाइस देखना यहाँ पर देखिए बज रहा है तो यहाँ पर आपने देखा मैंने जैसे लगाया वो बजा तो दोस्तों इस तरीके से आप इलार्म लगा सकते हैं तो आज की दों बस इतना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू